Hello and welcome back to my channel Spice Up Your English. Guys, आज की वीडियो आप बहुत सारे ऐसे सेंटेंसेस सीखने वाले हैं जो आपने डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, बट आप सोचते हैं बहुत आसान है, बट जब बोलने का टाइम आता है तो आप बहुत कंफ्यूज हो जाते हो कि इस सेंटेंस को कैसे बोलें। तो अगर आप इन सारे सेंटेंस को सीखना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट में तक जरूर देखना, क्योंकि लास्ट में आपको ऐसे सारे सेंटेंसेस मिलने वाले हैं जिससे कि आप इंग्लिश को इंप्रूव कर सकते हैं। तो गाइज चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सेंटेंस है, यहाँ पे गाइज ये दोनों आपस में लड़ रहे थे, तब ये पूछ रहे हैं कि तुम लोग लड़ क्यों रहे हो। What are you guys fighting about, what are you guys fighting about, तुम लोग लड़ क्यों रहे हो। What are you guys fighting about. पूछने के बाद इसका फ़ोन ये बाहर फेंक देता है दोनों लोग। तब ये बोल रहा है कि मेरे दोस्त करजत स्टेशन पर मेरा इंतजार कर रहे हैं, मैं उनसे कैसे संपर्क करूंगा। My friends are waiting for me at the Karjat station, how will I contact them. My friends are waiting for me at the Karjat station, how will I contact them. मेरे दोस्त करजत स्टेशन पर मेरा इंतजार कर रहे हैं। My friends are waiting for me at the Karjat station, मैं उनसे संपर्क कैसे करूंगा। How will I contact them. तब ये बोलता है आगे कि मैं तुम पर मुकदमा करूंगा। I will sue you, I will sue you, मैं तुम पर मुकदमा करूंगा, क्योंकि इसका फ़ोन फेंक दिया है तभी बोल रहा है कि I will sue you, मैं तुम पर मुकदमा करूंगा। तब ये बोल रहा है कि अगर मुझे पहले पता होता तो मैं तुम्हें फ़ोन के साथ बाहर फेंक देता। If I knew that earlier I would have thrown you out with the phone. If I knew that earlier I would have thrown you out with the phone. अगर मुझे पहले पता होता कि तुम्हारा फ़ोन है। If I knew that earlier I would have thrown you out with the phone. इसको समझ नहीं आता है तो बोल रहे हैं कि क्या पेपे पेपे कर रहा है ये। What Pepe Pepe is he doing, what Pepe Pepe is he doing, क्या पेपे पेपे कर रहा है ये। What Pepe Pepe is he doing. तब ये लड़की बताती है कि वह कह रहा है अगर उन्हें पता होता कि फ़ोन तुम्हारा है। He is saying had they known the phone belonged to you, he is saying had they known the phone belonged to you. वह कह रहा है, he is saying had they known. तो गाइज आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि इफ दे हैड नोन या हैड दे नोन, दोनों का मतलब एक ही है। जैसे मैं अगर बोलूँ कि had they known the phone belonged to you, अगर उन्हें पता होता कि फ़ोन तुम्हारा है, या मैं इसको ऐसे भी बोल सकता हूँ कि if they had known the phone belonged to you, अगर उन्हें पता होता कि फ़ोन तुम्हारा है तो वे फ़ोन के साथ तुम्हें भी बाहर फेंक देते। They would throw you out with the phone, they would throw you out with the phone, तो वे फ़ोन के साथ तुम्हें भी बाहर फेंक देते। They would throw you out with the phone. तेरे बाप का राज है, डरा रहा है क्या मुझको। ये बोल रहा है कि is this your father's kingdom, are you trying to scare me, Is this your father's kingdom, are you trying to scare me. तेरे बाप का राज है। Is this your father's kingdom, are you trying to scare me. डरा रहा है मुझको, धमका रहा है मुझको। Are you threatening me, are you threatening me, धमका रहा है मुझको। Are you threatening me. पता नहीं क्यों मैंने तुम्हें हाथ दिया। इसका ट्रेन छूट रहा था तो ये लड़का हाथ दे के इसको ट्रेन के अंदर ले लेता है। तो ये बोला कि पता नहीं मैंने तुमको हाथ क्यों दिया। I don't know why I gave you my hand, I don't know why I gave you my hand. इसको हेल्प कर देता है हाथ दे के, तो वही बोल रहा है कि पता नहीं मैंने तुम्हें हेल्प क्यों किया। I don't know why I gave you my hand. अगर मुझे पता होता कि तुम्हारे भाई गुंडे हैं। If I had known that your brothers were goons, if I had known that your brothers were goons, अगर मुझे पता होता कि तुम्हारे भाई गुंडे हैं। If I had known that your brothers were goons, या आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं गाइस कि had I known that your brothers were goons, मैं उनकी मदद करने के बजाय उन्हें लात मार देता। I would have kicked them instead of helping them, I would have kicked them instead of helping them, मैं उनकी मदद करने के बजाय उन्हें लात मार देता। तो ये गाइज इस लड़की के ब्रदर्स को हेल्प करता है, तो यही बोल रहा है कि अगर मुझे पता होता कि तुम्हारे भाई गुंडे हैं, if I had known that your brothers were goons, तो मैं उनकी मदद करने के बजाय उन्हें लात मार देता। I would have kicked them instead of helping them, I would have kicked them instead of helping them. वैसे भी तुम ही इस समस्या की जड़ हो। Anyway you are the root cause of this problem, anyway you are the root cause of this problem. वैसे भी तुम ही इस समस्या की जड़ हो। You are the root cause of this problem. तुम मेरे पास क्यों आई हो? Why have you come to me, why have you come to me, तुम मेरे पास क्यों आई हो? Why have you come to me. हम दोनों के बाहर निकलने का कोई रास्ता है क्या? Is there any way for the two of us to get out, is there any way for the two of us to get out. हम दोनों के बाहर निकलने का कोई रास्ता है क्या? Is there any way for the two of us to get out. तब ये लड़की बोलती है हाँ है, लेकिन जैसा मैं बोलूँगी वैसा ही तुमको करना होगा। Yes there is, but you will have to do as I say. Yes there is, हाँ है, but you will have to do as I say, लेकिन जैसा मैं बोलूँगी वैसा ही तुमको करना पड़ेगा। But you will have to do as I say. तब ये बोल रहा है कि जैसे अब तक सब कुछ मेरे हिसाब से चल रहा था, कहने का मतलब है जैसे अब तक मैं अपने मन से कर रहा था। As if everything was going my way till now, as if everything was going my way till now, जैसा अब तक सब कुछ मेरे हिसाब से चल रहा था। यहाँ पे ये बोल रही कि but you will have to do as I say, लेकिन जैसा बोलूँगी वैसा ही तुमको करना पड़ेगा। तब ये बोलता है कि as if everything was going my way till now, जैसा अब तक सब कुछ मेरे हिसाब से चल रहा था। As if everything was going my way till now.
आगे बोलता है कि मैं करूँगा, बताओ क्या करना है। I will do it, tell me what has to be done. I will do it, tell me what has to be done. मैं करूँगा, बताओ क्या करना है। Tell me what has to be done. Komban पहुंचते ही मेरे पिता के सामने। Once we reach Komban in front of my father, once we reach Komban in front of my father, यानी कि कोम्बन एक जगह का नाम है, बोल रही कि once we reach Komban, Komban पहुंचती, जब हम कोम्बन पहुंचेंगे, in front of my father, मेरे पिता के सामने, जब भी मैं तुम्हारी तरफ देखूं तुम बस अपना सिर हिलाना। Whenever I look towards you, you just nod your head. Whenever I look towards you, you just nod your head. जब भी मैं तुम्हारी तरफ देखूं, whenever I look towards you, तुम बस अपना सिर हिलाना। You just nod your head. कितनी बार भागने की कोशिश करोगी तुम? ये लड़की अपने घर से भाग जाती है, कई बार भागी थी, तो इसका फादर बोले तुम कितनी बार भागने की कोशिश करोगी? How many times will you try to escape, how many times will you try to escape, कितनी बार भागने की कोशिश करोगी? How many times will you try to escape. तुम ऐसा क्यों कर रही हो? Why are you doing this, for what, why are you doing this for what, यानी कि तुम ऐसा क्यों कर रही हो, किस लिए कर रही हो? Why are you doing this for what. मुझे लगा कि वे लोग मुझे मार डालेंगे। I thought they were going to kill me, I thought they were going to kill me. मुझे लगा कि वे लोग मुझे मार डालेंगे। I thought they were going to kill me. थोड़ा टाइम मिले इसलिए ये सब ड्रामा की। यहाँ पे गाइज ये पूछ रहा है कि तुमने ये सब ड्रामा क्यों किया, तब ये बोल रहे कि थोड़ा टाइम हमें मिले इसलिए ये सब ड्रामा की। I did this drama so we could buy some time. I did this drama so we could buy some time. थोड़ा टाइम मिले इसलिए ये सब ड्रामा की। I did this drama so we could buy some time. रात को मौका मिलते ही हम भाग जाएंगे। We will run away as soon as we get an opportunity at night. We will run away as soon as we get an opportunity at night. रात को मौका मिलते ही हम भाग जाएंगे। कहने का मतलब कि रात को जैसे मौका मिलेगा हम लोग वैसे ही भाग जाएंगे। We will run away as soon as we get an opportunity at night. चिंता मत करो, भागने में मेरे पास बहुत अनुभव है। ये पूछता है कि तुम कैसे भागोगी, तो ये बोल रही है कि don't worry, I have a lot of experience in running away. Don't worry, I have a lot of experience in running away. चिंता मत करो, डोंट वरी, मेरे पास भागने में बहुत अनुभव है। I have a lot of experience in running away. मेरे भागने का प्लान तैयार है। My escape plan is ready. My escape plan is ready. मेरे भागने का प्लान तैयार है। My escape plan is ready. तुम बस बाहर जाओ और नॉर्मल रहना। You just go out and behave normal. You just go out and behave normal. कहने का मतलब है कि तुम बाहर जाओ और सब लोगों के साथ नॉर्मल बिहेव करना। You just go out and behave normal. मैं थोड़ी देर में आकर तुमको इशारा दूंगी। I will come in a while and signal you.
I will come in a while and signal you. मैं थोड़ी देर में आकर तुमको इशारा दूंगी। यहाँ पे लड़की बोले कि तुम बस बाहर जाओ और सब लोग के साथ नॉर्मल बिहेव करना। You just go out and behave normal. I will come in a while and signal you. मैं थोड़ी देर में आकर तुमको इशारा दूंगी, फिर हम दोनों भाग जाएंगे। Then the two of us will run away. Then the two of us will run away. फिर हम दोनों भाग जाएंगे। Then the two of us will run away. तब तक तुम कोई गड़बड़ मत करना। Till then you don't make any mistakes. Till then you don't make any mistakes. तब तक तुम कुछ गड़बड़ मत करना, तुम कोई गड़बड़ मत करना। Till then you don't make any mistakes. Well guys, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कंफ्यूजन है, आप कहीं कंफ्यूज हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं डेली आप लोगों के लिए इसी तरीके की वीडियो बनाता हूँ ताकि आप इंग्लिश को इंप्रूव कर सकें। गाइज मैं आपसे अगली वीडियो मिलता हूँ। Till then take care, keep practicing and thanks for watching.